Welcome back to saqib educates. इस वीडियो में हम बात करेंगे how to save time in exam. अगर आप BG 5th semester का स्टूडेंट हो तो ये भी वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपका exam होने वाला है 20 जुलाई से। देखिए, अगर आप इंटरनेट पे या किसी पर्सनली किसी टीचर से बात करेंगे, आप exam में कैसे टाइम को सेव कर सकते हैं। देखिए, ओनली टू वेज, घूम फिर के अगर हम देखेंगे दो ही वेज है ऐसे जिससे आपका टाइम बच सकता है, आप अपना जो पेपर है वो बहुत ही अच्छी तरह से लिख सकते हो फुल। देखिए, इसके लिए आपको करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, जब आप exam हॉल में होंगे, exam अपना पेपर लिखते होंगे आप, तो कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, उन्होंने 20-30 मार्क्स लिखी, फिर वो बातें करते हैं, वो कोशिश करते हैं कि किसी और स्टूडेंट के पास कुछ उनको चाहिए या किसी टीचर के साथ कोई डिस्कशन करते हैं। देखिए, इससे कुछ नहीं होता है, ये ओनली 2 आवर्स का टाइम होता है, ये ऐसे निकल जाता है, फिर आपको पता ही नहीं चलता है कि ये टाइम कहाँ गया। फिर आपका जो पेपर है वो ऐसे ही रहता है, तो फिर आप बहुत ही अच्छी तरह से वो पेपर नहीं लिख पाते हैं। Focus on your own paper, आपको अपना पेपर पे फोकस करना है। Try to write answers proper way, आपको कोशिश करना है क्वेश्चंस को आंसर बहुत ही अच्छी तरह से लिखना होता है। अगर आप बातें करेंगे तो आपके टाइम में बहुत ही ज़्यादा वेस्ट होगा, या अगर आप कोशिश करेंगे उधर उधर देखने की, उससे भी आपका टाइम बहुत ही ज़्यादा वेस्ट होगा। नेक्स्ट क्या आपको करना है, do not write answers too long. कुछ स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं, मैंने पर्सनली नोटिस किया है, जो सेक्शन ए है, आपको एक एक क्वेश्चन का आंसर लिखना है 20 वर्ड से। जब आपका क्वेश्चन पेपर आपको वही से बोल रहा है कि 20 वर्ड्स में आंसर लिखो, आपको क्यों, आपको क्यों लिखना होगा, आप क्यों लिखेंगे 30 वर्ड्स में या 50 वर्ड्स में? आप अपना टाइम वहाँ पे वेस्ट कर रहे हैं। आपको 20 वर्ड्स में हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखना है। जब आपने 20 वर्ड्स एक क्वेश्चन का आंसर लिखा है तो आपको सीधा जाना है नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उस पर 20 वर्ड्स लिखा, आपको सीधा जाना है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आप फिर सेक्शन ए को 10 या 15 मिनट में ख़त्म करेंगे। इसी तरह जो सेक्शन बी होता है, मीडियम टाइप आंसर, आपको 150 वर्ड्स, आपका क्वेश्चन पेपर वहाँ से लिख रहा है कि 150 वर्ड्स में आंसर लिखो। कुछ स्टूडेंट्स कुछ ज़्यादा ही लिखते हैं, एक दो पेज या 3 पेज भी कुछ लिखते हैं, अभी बोल रहे हैं कि अभी आंसर इनकम्प्लीट है, लेकिन आपको 150 वर्ड्स में आंसर लिखना है। 150 वर्ड्स का मतलब सिंपली होता है कि आपको टाइम का टाइम जो होता है उसी के हिसाब से आपको आंसर लिखना है। तो आप, आपको क्या, आपको ज़्यादा लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस बात पर आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है ताकि आप अपना टाइम सेव कर सकते हो, अदरवाइज़ आप टाइम खो सकते हो, अपना जो पेपर है उस पर जो कुछ क्वेश्चन है आप वो नहीं लिख सकते हो। उसी तरह जो सेक्शन सी है, सेक्शन सी में आपको दो ही क्वेश्चन करना पड़ता होता है, आपको वहाँ पे 4 क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि सेक्शन बी में आपको और पार्ट भी मिल जाता है। सेक्शन सी जो होता है उसमें आपको 2 क्वेश्चन करना है, वहाँ पे आपको 300 वर्ड्स में आंसर लिखना है।
वहाँ पे आपको 300 वर्ड्स में आंसर बहुत ही अच्छी तरह से लिखना है। जब आपने 300 वर्ड्स का आंसर आपने कंप्लीट की तो आपको सीधा जाना है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फिर लास्ट पे क्या, लास्ट पे आपको ये काम करना है, अगर आपका टाइम सेव हुआ, आपके पास पंद्रह मिनट या बीस मिनट बच गई, तो आपको पेपर जो आपने लिखे, जो आंसर्स लिखे, आपको उनको रिचेक करना है। आपको देखना है कहीं मिस्टेक नहीं हुई या कहीं कोई क्वेश्चन है उस पर हमने आधा आंसर ना लिखा। तो आपको कोशिश करना है आंसर को प्रॉपर वे लिखना है। क्लास exam में जब क्लास में exam होता है वहाँ पे आपको बहुत ही अच्छी तरह से अपना पेपर है उस पर आपको फोकस रहना है ताकि आप अपना exam सेव कर सकते हो। अदरवाइज़ आप उस तरह exam को exam में ये टाइम सेव नहीं कर सकते। आप उधर उधर देखेंगे या अपना जो क्वेश्चन है उन पर ध्यान नहीं देंगे, अपना आंसर्स पर ध्यान नहीं देंगे, या अगर आपको बीस वर्ड्स में आंसर लिखना है आप पचास वर्ड्स में लिखेंगे तो आप अपना टाइम खो सकते हो। ये टू आवर्स का टाइम है, टू आवर्स टाइम कुछ नहीं होता है, ये बस बहुत ही जल्दी से निकल जाता है। उस बात पर आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको थोड़ी सी motivation मिली होगी, आप थोड़ी सी सेटिस्फाई होगी कि आप अपना टाइम कैसे सेव कर सकते हो। आपको बहुत ही ज़्यादा हिंट मिला होगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को subscribe करना ना भूलना। बाकी अगर आप किसी और किसी और टॉपिक पर कोई वीडियो चाहते हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। इस वीडियो के बारे में भी आप अपना ओपिनियन मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर शेयर करना। मैं जेन्युइनली चाहता हूँ आपका ओपिनियन। जो कमेंट सेक्शन है ये always comment section is always open for everyone. Thanks for listening.